So hope you all doing pretty well. आशा करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे हैं, पूरी शिद्दत मेहनत से आप लोग लगे हुए हो। आपका एग्जाम सामने है, आप 68 BPSC देने वाले हो, चाहे आपका जो ड्रीम है वो बिहार दरोगा है। लास्ट समय में किस तरीके से आपको क्विकली रिवीजन करना है CURRENT AFFAIRS का, वो वीडियो आपके लिए हम ये रख रहे हैं, ठीक है। बस इतना करना है कि आपको ध्यान रखना है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। बाकी आपका ये पीडीएफ भी है, हम आपको Telegram पे अपलोड कर देंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं हम लोग इस जो है वीडियो में 3 मंथ का हम लोग स्टार्ट करेंगे। देखिए आपको भी इसी तरीके से आपको फाइनल जो रिवीजन है इस तरीके से करना है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इंडिया कैंप, ठीक है। तो इंडिया कैंप 2022, तो इंडिया सबसे पहले इस तरीके से जिस तरीके से बता रहा हूँ इस तरीके से आपको पढ़ना है। देखिए हमें अभी मैं डिटेल में नहीं जा सकते क्योंकि डिटेल हम पढ़ चुके, ठीक है। तो हमें अभी फोकस करना है जो की पॉइंट्स है, ठीक है। एज ए स्टूडेंट आपको कैसे पढ़ना है अभी देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इंडिया कैंप 2022, ठीक है। तो इंडिया कैंप 2022 आपका कहाँ हुआ है, तो सबसे पहले याद रखना है दिल्ली में हुआ है, ठीक है। इसका रिलेशन किस चीज़ से है, तो याद रखिएगा पेट्रोलियम और जो केमिकल है उसमें इन्वेस्टमेंट के रिलेटेड, इससे रिलेटेड है। और इसका उद्घाटन किसने किया था, तो मनसुख मंडवानी ने किया था, जो कि हमारे स्वास्थ्य मंत्री। तो याद कैसे करना होता है आपको, सबसे पहले हमने बात किया इंडिया कैंप 2022 कहाँ हुआ, दिल्ली में हुआ, किससे रिलेटेड था, तो इन्वेस्टमेंट सेक्टर, किससे, पेट्रोलियम एंड केमिकल्स। उद्घाटन किसने किया था, तो मनसुख मंडावानी ने किया था, ठीक है। और ये जो कि हमारे स्वास्थ्य मिनिस्टर। इसी तरीके से हमें करना है। अब मैं क्विक करूंगा, आप जो भी बातें आपके लिए हो गई, ठीक है। चलिए इसको मैं थोड़ा आपका एक बार लॉन्ग कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं, अभी मनाया गया है आपका ग्रेटर नोएडा में क्या मनाया गया, तो याद रखिएगा ग्रेटर नोएडा में क्या मनाया गया है आपका, ग्रेटर नोएडा में आपका मनाया गया है जल संसाधन नदी एवं विकास मंत्रालय के द्वारा, जिसको हम लोग बोलते हैं ministry of water resource river development, ठीक है। इन्होंने क्या किया है ग्रेटर नोएडा में, इन्होंने मनाया है 1 से लेकर 5 नवंबर के बीच में क्या मनाया है, तो आपको याद रखना है भारत जल सप्ताह। तो हमें इतना नहीं पढ़ना है, हमें कैसे पढ़ना है, भारत जल सप्ताह मनाया गया है, ठीक है। कहाँ मनाया गया है, ग्रेटर नोएडा में मनाया गया, किनके द्वारा किया गया है, तो आपको याद रखना है ये है ministry of water resource and river development, इतना ही बस याद रखना है इसको, ठीक है। और इसका जो उद्घाटन किसने किया था, तो द्रौपदी मुर्मू ने किया था, ये चीज़ याद रखिएगा। और जो इस बार का जो इसका थीम था वो था सतत विकास और समान समानता के जल के लिए सुरक्षा, ठीक है। और इसमें 3 कंट्री जो थीम कंट्री आप बोल सकते हो, डेनमार्क, फिनलैंड और सिंगापुर भी साथ में थी। तो आपने क्या समझा, आपने ये समझा कि भारत जल सप्ताह मनाया गया था 1 से 5 नवंबर के बीच, कहाँ मनाया गया, ग्रेटर नोएडा में मनाया गया, ठीक है। और इसका उद्घाटन किसने किया था, तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया था। और किसके द्वारा, तो आपको याद रखना है ministry of water resource and river development, ठीक है। इसका थीम क्या था, सतत विकास, समानता के लिए जल सुरक्षा, ठीक है। बस इतना ही आपको यहाँ से याद रखना है। चलिए आगे आइए।
उसके बाद है आपको याद रखना है कि जो गुजरात का केवड़िया है, बस मेरी बातों पे आप ध्यान दोगे, मैं जो लिखा हुआ है उस पर आपको ध्यान नहीं देना, पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा, टाइम होगा तो आप पढ़ लेना पूरा। तो गुजरात के केवड़िया में क्या हुआ है, जो पीएम जी है, ठीक है, पीएम मोदी जी है ना, उन्होंने क्या किया है, आपको पहला तो याद रखना है भूल भुलैया उद्यान का उद्घाटन किया है और मियावाकी, मियावाकी जो वन है उसका भी उद्घाटन किया है। तो गुजरात का केवड़िया में क्या हुआ है आपको याद रखना है, नरेंद्र मोदी जी ने दो चीज़ का उद्घाटन किया, पहला भूल भुलैया पार्क का, दूसरा मियावाकी वन का उद्घाटन किया है। ये है आपका गुजरात केवड़िया में, ठीक है, जिसका नाम आपको पता होगा एकता नगर भी कर दिया गया। उसके बाद आपको याद रखना है जो आपका राजस्थान है, राजस्थान में क्या किया गया, राजस्थान का एक जो प्लेस है स्पेशली, ठीक है, जिसका नाम है आपका मानगढ़ धाम। तो सिंपल याद रखना है, राजस्थान का जो बसवारा में, ठीक है, आपका मानगढ़ धाम को क्या कर दिया गया, राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया। तो राजस्थान, मानगढ़ धाम, ठीक है, और राष्ट्रीय स्मारक इसको घोषित कर दिया गया। बस इतना याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए आगे आइए। उसके बाद हम लोग यहाँ आएंगे जो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपको याद रखना है, क्या याद रखना है कि जो छत्तीसगढ़ है, ठीक है, छत्तीसगढ़ ने क्या किया है आपका, तो छत्तीसगढ़ में क्या किया गया आपको याद रखना है, छत्तीसगढ़ ने जनजातीय नृत्य, तो पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य वो कहाँ मनाया गया, तो आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ में मनाया गया है राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य। छत्तीसगढ़ का जो कैपिटल है वो रायपुर में मनाया गया है। क्या, राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य आपको रायपुर में मनाया गया है छत्तीसगढ़ में। बात खत्म, ठीक है। अब याद रखिएगा जो सीआरपीएफ है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, उसने क्या किया, पहली बार दो अधिकारियों के आईजी के पोस्ट पे बैठाया है। उनका नाम क्या है, तो एक है अनी अब्राहम और एक है आपका सीमा ढूंढिया। पहला पॉइंट मैंने क्या बोला, सीआरपीएफ में पहली बार दो महिला, ठीक है, आईजी के पद पे नियुक्त किया गया। एक है आपका एनी अब्राहम, दूसरा कौन है, तो सीमा ढूंढिया। तो ढूंढिया जी जो है, सीमा जी जो है, इनको स्पेशली बिहार सेक्टर में इनको प्लेस किया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना सीआरपीएफ दो, पहला ओमेन आईजी एनी अब्राहम और सीमा ढूंढिया, और उसमें जो आपका सीमा ढूंढिया है उनको बिहार सेक्टर का आईजी बनाया गया है। बस बात खत्म, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं, मैं अब याद रखना नागरिक संपर्क और संचार, क्या मैंने बोला, नागरिक संपर्क और संचार कार्यक्रम किसने स्टार्ट किया है, तो मेघालय सरकार। सिंपल याद रखना, जब संचार, संचार जब मेघ आता है तो क्या होता है, आपका संचार टूट जाता है। तो बस नागरिक संपर्क और संचार कार्यक्रम मेघालय सारे, मेघालय सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया है, ठीक है। अब याद रखना, आपने न्यूज में था ये, ठीक है, ऊपर कर लें, ठीक है। ये देखिए शिल्प संगम 2022, तो पूछा जाएगा कि शिल्प संगम 2022 ये कहाँ स्टार्ट किया गया है, मतलब ये आयोजन हुआ था, तो आपको याद रखना है दिल्ली में। कहाँ हुआ शिल्प संगम का आयोजन, कहाँ हुआ, दिल्ली में हुआ। बस इतना आपको यहाँ से याद रखना है। शिल्प संगम नई दिल्ली में स्टार्ट किया गया था। और ये किसके द्वारा अगर स्टार्ट किया गया पूछा जाएगा तो केंद्रीय सामाजिक, ठीक है, न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा नई दिल्ली में शिल्प संगम आयोजन का आयोजन किया गया। इसमें लोगों ने अपने बस इतना याद है। सिल संगम 2022 दिल्ली और किनके द्वारा, तो केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, बस इतना याद रखना है, ठीक है। निवेदक दीदी पहल, ठीक है, निवेदक दीदी पहल ये बेसिकली स्टार्ट किया गया है इंडियन पोस्ट बैंक के द्वारा, ठीक है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जम्मू कश्मीर में किया गया है और ये जो है क्या, ये क्या करेगा, इंडियन पोस्ट बैंक, बैंक ने क्या स्टार्ट किया, निवेशक दीदी पहल। इसमें क्या होगा कि जो महिला है, ठीक है, महिला को ऋण दिया जाएगा, ऋण दिया जाएगा, ये बात किया गया है बस। तो सिंपल पूछेगा निवेदक दीदी पहल कहाँ स्टार्ट किया गया, जम्मू कश्मीर में किया गया है, क्या है, तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा ये स्टार्ट किया गया, बस इतना ही आपको यहाँ पूछा जाएगा, ठीक है। अब याद रखिएगा, ठीक है, कि जो आपका मेघालय का, मेघालय का एक गुफा है जिसको बोला जाता है मोलुहा, ठीक है, क्या बोला जाता है, मोमलुहा गुफा। मोमलुहा गुफा को क्या किया गया है, जियोलॉजिकल हेरिटेज में इसको शामिल किया गया यूनेस्को का जियोलॉजिकल हेरिटेज में, ठीक है। आपको याद रखना है भूवैज्ञानिक विरासत स्थल में इसको रूप में मान्यता दी गई। तो सिंपल आपको पूछा जाएगा, न्यूज में सिंपल आपको दिया हुआ था मोमलुहा गुफा कहाँ है ये, तो याद रखना है मोमलुहा, मो पर मोमलुहा, मो पर मेघालय, तो मोमलुहा कैव, ठीक है, वो कहाँ, तो मेघालय में क्या हुआ है, तो भूवैज्ञानिक विरासत स्थल में इसको शामिल किया गया है, जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया। याद रखिएगा यूनेस्को के बारे में 1945 पेरिस इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए, और मैंने अभी ऊपर बताया था मेघालय से, मैंने एक चीज़ और बताया, नागरिक संपर्क और संचार कार्यक्रम भी स्टार्ट किया गया है मेघालय के द्वारा, ठीक है। इस तरीके से ही पढ़ना है, लास्ट में एक बार दो से तीन बार बस पूरा वीडियो देख लेना, ठीक है। याद रखिएगा जो बीपीसीएल है, ठीक है, बीपीसीएल है, आप मुझे बताइएगा कि बीपीसीएल महारत्न कंपनी है कि नहीं है, ठीक है, क्योंकि टोटल अब कितने महारत्न कंपनी है आप वो भी बताइएगा, आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखिए तो बीपी, बीपीसीएल को जो है भारतीय पेट्रोल कॉर्पोरेशन लिमिटेड को, ये इस कंपनी को क्या मतलब एक प्रमाण दिया गया और वो क्या प्रमाण दिया गया कि sustainable oil and gas company क्या है ये, एक, एक ये sustainable oil and gas company का इसको टैग मिला है। तो सिंपली डायरेक्टली पूछा जाएगा कि कौन सा कंपनी को sustainable oil and gas company का टैग मिला है, तो वो है आपका बीपीसीएल। तो हाल ही में भारतीय पेट्रोलियम को देश का पहला सतत तेल और गैस कंपनी का मान्यता दी गई। वही सतत मतलब होता है sustainable oil and gas company का मान्यता किनको दिया गया, तो बीपीएससीएल को, ठीक है, बात खत्म। उसके बाद याद रखिएगा पांडुलिपि, पांडुलिपि लाइब्रेरी कहाँ बनाया गया, पांडुलिपि क्या है, पांडुलिपि एक क्या है, पांडुलिपि के संरक्षण के लिए गुजरात में विश्व का पहला पांडुलिपि ग्रंथालय। आपको उतना नहीं पूछेगा, आपको सिंपली इतना पूछेगा, ठीक है, कि पांडुलिपि लाइब्रेरी कहाँ बनाया गया, तो आपको याद रखिएगा पांडुलिपि जो बनाया गया है वो है आपका गुजरात में बनाया गया पांडुलिपि, ठीक है, एक्सप्लेन नहीं करना है अभी। उसके बाद हम लोग आते हैं, ठीक है, याद रखिएगा हमने पहले क्या पढ़ा, अभी हम लोग ने जल सप्ताह मनाया था, देखिए यहाँ दिमाग में बस कनेक्ट करते हैं, भारत जल सप्ताह हमने मनाया था यहाँ, ठीक है, ग्रेटर नोएडा में, याद रखेंगे, ठीक है, एक से लेकर पाँच नवंबर तक। उसी तरीके से क्या हुआ है आपको दिल्ली में ही क्या किया गया है, गंगा उत्सव नदी उत्सव, ये कार्यक्रम बनाया गया है। कहाँ? गंगा उत्सव नदी उत्सव कहाँ मनाया गया? आपका दिल्ली में। और आयोजन किसके द्वारा किया गया था गंगा उत्सव नदी उत्सव का? तो आपको याद रखना है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने किया था, ये चीज़ आपको याद रखना है। तो सिंपल आपको पूछा गया कि गंगा उत्सव नदी उत्सव कहाँ मनाया गया? दिल्ली में, दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में मनाया गया। किनके द्वारा? तो राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के द्वारा, ठीक है। अक्टूबर में आइए, ऐसे एक्चुअली नवंबर में थोड़ा कम था क्योंकि मैगजीन में इससे आगे नहीं दिया हुआ है, कोई बात नहीं। आपको याद रखना है कि जो काशी, ठीक है, काशी तम, का, काशी, ठीक है, तमिल सम्मेलन किया गया, आपको पता होगा। तो काशी तमिल सम्मेलन जो स्टार्ट किया गया है ये कहाँ किया गया है? तो याद रखिएगा वाराणसी में। पहला पॉइंट फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, काशी तमिल सम्मेलन कहाँ स्टार्ट किया गया? तो वाराणसी में, ठीक है। और वाराणसी से आपको ये भी याद रखना है कि एससीओ, एससीओ का पहला कल्चरल, ठीक है, कल्चरल एंड हेरिटेज कैपिटल किसको बनाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डायरेक्टली छपेगा कि कौन सा सिटी को एससीओ का आपका पहला कल्चरल हेरिटेज, ठीक है, कल्चरल हेरिटेज आपका कैपिटल बनाया गया, तो वो है आपका वाराणसी। और काशी तमिल सम्मेलन आपको याद रखिएगा वाराणसी में होगा। इसका आयोजन किसने किया? तो आपको याद रखना है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा किया गया है, याद रखिएगा। काशी तमिल सम्मेलन that means Tamil Nadu और आपका वाराणसी में जो कल्चर एक्सचेंज का बात किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा मुंबई that means Maharashtra में क्या किया गया, माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम। अब ये क्या है? तो देखो जो बाहर से जो लोग आते हैं, ठीक है, मुंबई में बहुत लोग काम करने जाते हैं, ठीक है, बिहार का स्थिति देख ही रहो, बुरा लगता है लेकिन अब जो फैक्ट है सो फैक्ट है, ठीक है, बाकी हम सब पे है। चलिए, तो माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, तो माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम मतलब क्या होता है, जो बाहर से लोग वहाँ काम करने जाते हैं उस पर उनका नज़र रहेगा, उनको सही तरीके से जो भी वहाँ के सरकार हो सकती है वो प्रोवाइड करेगी, ठीक है। तो माइग्रेशन सिंपल ये पूछा जाएगा कि माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम कहाँ स्टार्ट किया गया, ठीक है। देखो अगर किसी चीज़ में डाउट हो ना, आप नीचे कमेंट कर लेना कि सर ये चीज़ मुझे समझ में आया तो मैं उसको ना एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। अगर कुछ ऐसा हुआ, बाकी एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे यहाँ, ठीक है। मुंबई में याद रखिएगा माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम कहाँ स्टार्ट किया, M for migration, M for Mumbai, ठीक है। तो याद रखिएगा मुंबई में स्टार्ट किया गया माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा रोजगार मेला का उद्घाटन किसने किया गया था, जिसमें बताया गया कि 2023 में 10 लाख नौकरी दिया जाएगा, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट में। तो वो याद रखना है रोजगार मेला पीएमजी ने इसको स्टार्ट किया था, 10 लाख देने की बात चल रही है, नौकरी दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा गुजरात का, गुजरात में, ठीक है, गुजरात जो है हर घर जो जल योजना आपको पता होगा, हर घर जल योजना जो इवन बिहार में भी चल रहा है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा और सेंट्रल में भी चल रहा है। तो इसमें जो टॉप आया है, टॉप अगर कोई स्टेट आया है, अगर आपको पूछा जाएगा कि हर घर नल जल जो सबसे टॉप सबसे अच्छा इसने अपना परफॉर्मेंस दिया है, तो आपको याद रखना है गुजरात, ठीक है। 100% घरों में नल से जल इसने पहुंचा दिया, तो याद रखिएगा सबसे अच्छा बेहतरीन प्रदर्शन किसका रहा है आ, हर घर जल नल से, तो आपको याद रखना है गुजरात, डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है, याद रखिएगा। अभी मैंने गुजरात से पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था, अभी पर आया था ना भूल भुलैया पार्क, मियावाकी वन, ठीक है, याद दिमाग में मतलब सटना चाहिए। जैसे गुजरात बोलूँ तो गुजरात से मैंने बहुत चीज़ कर पाई, गुजरात बोलूँ तो गुजरात के सामने था, जरूरी नहीं कि सब चीज़ आपको याद हो गई, पर जितना याद कर सकते हो बार बार जोर डालोगे दिमाग पे तो ऐसा नहीं है कि कुछ हो जाएगा दिमाग में, ठीक है, अच्छा होगा। जैसे गुजरात मैंने बोला तो मैंने बोला बुलियन एक्सचेंज यहाँ हुआ है, गुजरात में ही अभी नेशनल गेम हुआ था, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको याद रहना चाहिए। तो चलिए बुलियन एक्सचेंज हो गया, फिर से मैं अगर मैं बात करूँ तो आपका नेशनल गेम हुआ था, फिर से आपका डिफेंस एक्सपो हुआ था गांधीनगर में, ठीक है, ये सब चीज़ दिमाग में इस तरीके से रखना है। चलिए उसके बाद हम लोग आ जाते हैं कि उत्तर प्रदेश से दो चीज़ याद रखोगे। पहला तो यहाँ एक आ, आपका आ, हाथी रिजर्व की बात चल रही है, ठीक है, तराई हाथी रिजर्व। तो सिंपल पूछा जाएगा तराई हाथी रिजर्व, तो ये कहाँ न्यूज़ में था, तो कहाँ किससे रिलेटेड है, तो आपको याद रखना उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है तराई हाथी रिजर्व, ठीक है। चलिए उसके बाद आप आ जाइए, जो इंपॉर्टेंट होगा वही करेंगे, ठीक है, वहीं से आएगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। अब याद रखिएगा जो सरस फूड फेस्टिवल होता है, ठीक है, सरस फूड फेस्टिवल ये कहाँ मनाया गया, तो आपको याद रखना है सरस फूड फेस्टिवल जो मनाया गया वो दिल्ली में मनाया गया, ठीक है, कहाँ, दिल्ली में मनाया गया। और किनके द्वारा ये ऑर्गेनाइज किया गया था, तो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे पहले मैं पूछूंगा सरस फूड फेस्टिवल कहाँ मनाया गया, तो आप बोलोगे दिल्ली में मनाया गया, ठीक है। और किनके द्वारा ये ऑर्गेनाइज किया गया था, तो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय, ठीक है, केंद्रीय ग्रामीण ministry of rural and urban development, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय, सरस फूड फेस्टिवल और आपको दिल्ली याद रखना है, ठीक है। फुटबॉल फॉर स्कूल, सिंपल याद रखना, फुटबॉल फॉर स्कूल किसने लागू किया है, ठीक है। तो बेसिकली एक कार्यक्रम है, प्रोग्राम है, उसको तो इसमें कौन कौन इंक्लूडेड है पूछा जाएगा, तो हमारा शिक्षा मंत्रालय, FIFA, federation of international football association और भारतीय फुटबॉल महासंघ, तो ये तीनों मिलके ये प्रोग्राम स्टार्ट किया जिसका नाम है फुट फुटबॉल फॉर स्कूल, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा जो आपका ग्वालियर में क्या किया गया है, एक संगीत नृत्य समारोह जिसका नाम है उद्धव उत्सव 2022। तो सिंपल आपको पूछेगा कि उद्धव उद्धव उत्सव 2022 कहाँ स्टार्ट किया गया, तो आपको याद रखना है ग्वालियर में स्टार्ट किया गया है, ठीक है। संगीत नृत्य समारोह है क्या, उद्धव उत्सव, याद रखना है ग्वालियर, ठीक है। उसके बाद यहाँ आ जाइए, आप दो तीन चीज मैं यहाँ बताऊंगा। सबसे पहले पूछा जाएगा इंडियन स्पेस कांग्रेस, ठीक है, इंडियन स्पेस कांग्रेस कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया था, तो आपको याद रखना है इंडियन स्पेस कांग्रेस कहाँ स्टार्ट किया गया था, तो आपको याद रखना है स्पेस कांग्रेस, तो याद रखना है आपको दिल्ली। बट यही बोलो कि मैं मसाला कांग्रेस, तो M for masala, M for Mumbai, तो इंडियन स्पेस कांग्रेस न्यू दिल्ली और इंडियन मसाला कांग्रेस कहाँ स्टार्ट हुआ था, तो आपको M for Mumbai, M for masala याद रखना है, मसाला कांग्रेस मुंबई में, ठीक है। गुजरात का फिर से एक आ गया, गुजरात क्या है, गुजरात में क्या एक विमान जिसका नाम है सी टू नाइन फाइव, ठीक है, परिवहन विमान बनाने का वहाँ क्या आधारशिला रखा गया कि हाँ ये विमान वहाँ बनाएगा, वहाँ इंडस्ट्री बनेगा। ऐसे ही पता है गुजरात आगे निकल रहा है, ठीक है। गुजरात के वडोदरा में आपको याद रखना है सी नाइन्टी, तो सिंपल पूछा जाएगा कि C twenty nine, C two ninety five जो परिवहन विमान है इसका मतलब आधारशिला कहाँ रखा गया है, इसका इंडस्ट्री का, तो आपको याद रखना है गुजरात में रखा गया है, ठीक है। समझ में आया।
बिल्कुल समझ में आ गया होगा, आगे आ जाइए। जैसे कि हमने बताया कि तराई, तराई मैंने बताया था, तराई एलिफेंट रिजर्व कहाँ स्टार्ट किया जा रहा है, तो आपको याद है कहाँ स्टार्ट किया जा रहा है, उत्तर प्रदेश में। और सबसे जो लेटेस्ट वाला आपका आ, टाइगर रिजर्व है जो कि 53 नंबर का जो टाइगर रिजर्व है वो कौन है, रानीपुर टाइगर रिजर्व, जो कि आपका उत्तर प्रदेश में। अब क्या है कि मध्य प्रदेश जो है एक टाइगर रिजर्व बनाने का बात किया जा रहा है जिसका नाम है आपका क्या, दुर्गावती टाइगर रिजर्व। तो अभी याद रखिएगा मध्य प्रदेश दुर्गावती टाइगर रिजर्व का जो न्यूज़ में था वो कहाँ से रिलेटेड है, तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश। मैंने अभी बताया था उद्धव उत्सव, ठीक है, कहाँ, ग्वालियर में मनाया गया था, वो भी मध्य प्रदेश में। याद रखिएगा पूर्वोत्तर भारत का हम लोग बात करें, ठीक है, पूर्वोत्तर भारत का हम लोग बात करें तो पहला ड्रोन स्कूल, ठीक है, पहला ड्रोन स्कूल कहाँ बनाया गया है, तो गुवाहाटी में, ठीक है। और पहला, ठीक है, फिश म्यूजियम कहाँ बनाया जाएगा, तो अरुणाचल प्रदेश में। तो पूर्वोत्तर भारत का पहला फिश म्यूजियम याद रखना अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाएगा, ठीक है। याद रखना ये डेट की फिट इंडिया जो 2022 में हुआ है, 2 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक चला था फिट इंडिया, आपको याद रखना है फिट इंडिया फ्रीडम रन 3.0, आपको बस इतना ही याद रखना है, ठीक है, कि 2 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में ये चला था, अंत इसका केवड़िया में हुआ है, ठीक है, इतना याद रखना। तो 2 अक्टूबर से 31 अक्टूबर इसका ये टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना। और गुजरात ने क्या किया, भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये देखिए, ये गुजरात ने क्या है, गुजरात में क्या किया है मोदी जी ने, क्या किया है आपका मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस। अब ये क्या है mission school of excellence, simple पूछ लिया जाएगा कि mission, mission school of excellence ये कहाँ स्टार्ट किया गया है, तो आपको याद रखना है मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस ये गुजरात में स्टार्ट किया गया, ठीक है। किसने स्टार्ट किया तो आपको याद रखना है मोदी जी ने स्टार्ट किया गया किया है, ठीक है। आखिर ये क्या है, तो इसमें स्मार्ट तरीके से टीचिंग किया जाएगा, देख रहे हो स्मार्ट डिजिटल, ठीक है, वो सब तरीके से यहाँ यूज़ किया जाएगा, फाइव जी ये सब यूज़ किया जाएगा। तो सिंपल ये पूछा जाएगा कि मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस, ठीक है, ये कहाँ स्टार्ट किया गया, तो गुजरात में, ठीक है, और टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा पढ़ाने में, और पीएम ने इसका इनॉग्रेशन किया था। जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन डायरेक्टली याद रखना, डायरेक्टली छपेगा, तो ये जम्मू कश्मीर है। जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ है, तो ये आपका जम्मू कश्मीर में हुआ है, आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। अब याद रखना एक तो आपका जो सासाराम है, ठीक है, जो सासाराम है वहाँ भी क्या हो रहा है, हमारे बिहार में भोलेनाथ का मंदिर बनाया जा रहा है, ठीक है, बहुत बड़ा मंदिर बनाया जा रहा है शिव की, ठीक है, मंदिर बनाया जा रहा है। पर राजस्थान याद रखना सासाराम, ठीक है, और बिहार में और हमने क्या बात किया था सीतामढ़ी में, सीतामढ़ी में क्या है, सीता माँ का सबसे बड़ा मूर्ति लगाया जा रहा है, स्टेचू लगाया जा रहा है, और सासाराम में शिव भगवान का, ठीक है। तो उसी तरीके से राजस्थान, राजस्थान का मैंने अभी अभी जस्ट बताया था, ठीक है, क्या बताया था, मानगढ़, मानगढ़ जो अभी न्यूज़ में था, ठीक है। तो राजस्थान का नाथ द्वार, सिंपल याद रखना, राजस्थान में भगवान शिव की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा लगाई जाएगी, जिसका जो हाइट होगा आपको याद रखना ये है आपका 369 फीट, कितना, 369 फीट। तो याद रखना सबसे दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा, ठीक है, का अनावरण किया गया है, मतलब हो गया है यहाँ, ठीक है, अनावरण किया गया है, ये 269 फीट का, ये है राजस्थान, आपको याद रखना है भगवान शिव का मूर्ति नाथ द्वार, भोलेनाथ, ठीक है, इतना याद रखना। राजस्थान दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति, हाइट है 269 और ये कहाँ लगे हैं राजस्थान में, तो नाथ द्वार, ठीक है। उसके बाद अब सबसे मोस्ट, ये तो पक्का छपेगा आपका, ये है आपका जो राज्यसभा में, ठीक है, जो अभी रिसेंटली चार लोगों को अपॉइंट किया गया है, आपको पता है बारह लोग नॉमिनेट करते हैं रा, आ, राष्ट्रपति के द्वारा अंडर द आर्टिकल 83, कौन सा 83 के आर्टिकल अंडर द 83 के अंदर क्या होता है, बारह लोगों को नॉमिनेट किया जाता है। इसमें कौन है, तो पीटी उषा, इलिया राजा और आपका विजेंद्र हेगड़े और विजेंद्र प्रसाद। देखो इस तरीके से याद करना, पीटी उषा, इलिया राजा आपको याद करना है, पीटी उषा खेल से रिलेटेड, इलिया राजा संगीत से रिलेटेड, ठीक है। अब यहाँ विजेंद्र है, यहाँ विजेंद्र है, देखो वीरेंद्र है, यहाँ विजेंद्र है, तो वीरेंद्र विजेंद्र भी है, वीरेंद्र विजेंद्र भी है और आपका इलिया राजा और पीटी उषा भी है। ये चार नाम पक्का आपको याद रखना है, जिसमें कि पीटी उषा खेल से रिलेटेड, इलिया राजा आपको पता होगा संगीत से रिलेटेड है, और आपका वीरेंद्र सामाजिक कार्य और फिल्म निर्देशक है आपका विजेंद्र प्रसाद, ठीक है। अब एक चीज याद रखना, यहाँ पीटी उषा के बारे में मैं बता देता हूँ, जो हमारा इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, छपेगा, ठीक है। पहला ओमेन भी होगी, <coughs> सॉरी, जो पहला ओमेन भी होगी है कौन, आपकी पीटी उषा जो होगी पहला ओमेन होगी जो चेयरमैन बनेगी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के, ठीक है। चलिए, पता है इस तरीके से पढ़ाने के लिए मैंने कम से कम मैंने इसको तीन बार पढ़ा होगा, तब जाके इस तरीके से मैं कोरिलेट करके आपको बता पा रहा हूँ, ठीक है, सही बता रहा हूँ। <laughs> चलिए, प्रधानमंत्री आवास योजना, अब यहाँ बात करते हैं, ठीक है, कि जैसे कि हमने आपको बताया था कि हर घर जल पहुंचाने में टॉप पे कौन था, तो वो था आपका गुजरात। बट अगर पूछे कि प्रधानमंत्री आवास योजना में टॉप पे कौन है, ठीक है, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किसका रहा है, तो आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश का। तो हर घर जल में गुजरात का, और आपका प्रधानमंत्री आवास योजना में किसका, तो उत्तर प्रदेश का। और ये जो प्रधानमंत्री आवास योजना कब स्टार्ट हुआ था, तो 2025 तक, आ, 2025 तक नहीं, इसमें आई थिंक कुछ, चलिए इसको मैं चेक करूंगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है, बस चेक कर लेने कब स्टार्ट किया गया था, ठीक है। आई थिंक यहाँ से मुझे कुछ मिस हो गया। तो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी जो है, ठीक है, ये उत्तर प्रदेश इस पे टॉप पे रहा है, आपको याद रखना है, ठीक है। छत्तीसगढ़ से मैंने आपको क्या समझाया था, जो जनजातीय नृत्य हुआ है रायपुर में हुआ है छत्तीसगढ़ का, को रिलेट करते चलना है, ठीक है। इस चीज मैंने और करवाया था मिथान योजना, ठीक है, मिथान योजना कहाँ स्टार्ट किया गया था, छत्तीसगढ़ में, ठीक है। उसी तरीके से छत्तीसगढ़ ने क्या किया, जेल लोक अदालत स्टार्ट किया। अब ये क्या है, तो जेल लोक लोक अदालत स्टार्ट किया गया छत्तीसगढ़ में। यहाँ क्या हो जाएगा, जो छोटे छोटे केस होते हैं उसको तुरंत तुरंत इसमें क्या किया जाएगा, उसको उस केसेस को यहाँ फाइनल किया जाएगा, उस केस को निपटारा किया जाएगा। तो जेल लोक अदालत कहाँ स्टार्ट हुआ है, तो छत्तीसगढ़ में स्टार्ट हुआ है, ये याद रखिएगा। पर्यटन मंत्रालय ने क्या किया, स्वदेश दर्शन योजना 2.0 लागू किया है। तो सिंपल पूछा जाएगा स्वदेश दर्शन योजना 2.0 किसने लागू किया, तो पर्यटन मंत्रालय ने किया है, ठीक है। 23 जनवरी को आप लोग को पता है, ठीक है, पर यहाँ 23 जनवरी लिखा गया, ये गलत है यहाँ, ठीक है। देखिए एक इस मैं भी हूँ सुभाष अभियान, तो पूछा जाएगा कि मैं भी हूँ सुभाष अभियान ये कहाँ स्टार्ट किया गया, तो आपको याद रखना है लेह के लद्दाख में स्टार्ट किया गया। और आपको पता होगा कि 23 जनवरी को हम लोग क्या मनाते हैं, तो दो चीज़ मनाते हैं। एक मनाते हैं हम लोग पराक्रम दिवस, जो कि हमारा जो यूनियन गवर्नमेंट है वो मनाती है, और एक है आपका क्या देश नायक दिवस, जो कि बंगाल गवर्नमेंट मनाती है। दोनों 23 जनवरी को किसका जन्मदिन होता है, तो आपका सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर हम लोग यहाँ बात कर ले, सिंपल याद रखिएगा उड़ीसा ने क्या किया है, एक क्रेडिट कार्ड, जितने भी जितने भी जो मैंने ये भी बताया था आपको कि पहला हेल्थ कार्ड जारी करने वाला भी स्टेट कौन है, वो उड़ीसा ही है, ठीक है। छत्ता स्कीम कौन करता है, तो उड़ीसा ही है। बहुत सारी चीज़ मैंने करवाया है, ठीक है। दीपोर, दीपोर आपका जो वेटलैंड है, ठीक है, आर्द्रभूमि है, वो कहाँ है, तो आपका वो भी आपका उड़ीसा में है, ठीक है। ये सब चीज़ याद रखना, वेटलैंड ये सब वाला सब मैंने ट्रिक से करवा के रखा है। चलिए, पर जब मैं बार बार बोल दूं तो एटलीस्ट दिमाग में रखिएगा। चलिए उसके बाद उड़ीसा सरकार ने क्या किया है, उड़ीसा सरकार ने क्या किया, सफल नामक क्रेडिट कार्ड पोर्टल, ठीक है, किन के लिए, तो जो भी आपके कृषि उद्यमी है, ठीक है। तो सिंपल याद रखना उड़ीसा क्या क्या है, सफल क्रेडिट कार्ड, एक क्रेडिट कार्ड जिसका नाम दिया है सफल क्रेडिट कार्ड, किसके लिए, तो आपका कृषि उद्यमों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। विश्व मसाला कांग्रेस मैंने बताया था, विश्व स्पेस आ, मतलब स्पेस कांग्रेस कहाँ मनाया गया था, स्पेस कांग्रेस तो दिल्ली में। यह क्या है, विश्व मसाला कांग्रेस, तो आपको याद रखना है मुंबई। मुंबई से मैंने अभी एक और चीज करवाया था, क्या, माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, वो भी कहाँ, तो मुंबई में, ठीक है। Indian space congress, Indian space science congress कहाँ, तो दिल्ली में, ये चीज़ मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अयोध्या में क्या किया गया, 15 लाख दीप जला के रिकॉर्ड बनाया गया है, जिसको अयोध्या दीपोत्सव बोला गया, 15 लाख दीप जलाया गया है, ठीक है। वंदे भारत एक्सप्रेस में रिसेंटली अभी चलाया गया था, ठीक है। तो ये जो नवंबर महीना का न्यूज़ है, वंदे भारत 2.0 के अंदर गांधीनगर और मुंबई के बीच में चलाया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 अक्टूबर को 2022 को गांधीनगर और मुंबई के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन संस्करण किया है, याद रखिए, गांधीनगर और आपका मुंबई के बीच में, ठीक है। और यूपी टॉप था किसमें, प्रधानमंत्री आवास योजना में टॉप था, ये चीज मैंने आपको बता दिया, ठीक है। यहाँ आ जाइए, उसके बाद बात मत करूँ तो आपका जो ऑल इंडिया है, ठीक है, all India all India radio है, ठीक है, और चुनाव आयोग ने क्या किया है, आपका गठबंधन किया, गठबंधन इन द सेंस एमओयू पे साइन किया उन्होंने। उन्होंने क्या किया है कि जो जो आपका एआर है, ऑल इंडिया रेडियो क्या करेगा, मतदान जंक्शन, ठीक है, एक कार्यक्रम शुरू करेगा, ठीक है, क्या करेगा, एक कार्यक्रम शुरू करेगा मतदान जंक्शन। तो सिंपल पूछा जा सकता है कि चुनाव आयोग ने, या सिंपल पूछा जा सकता है कि मतदाता जंक्शन जो है, मतदान बोलो, मतदाता जंक्शन जो है, ठीक है, वो किनके द्वारा स्टार्ट किया गया है, तो आपको सिंपल याद रखना है कि मतदाता जो जंक्शन ये स्टार्ट किया गया है वो किनके द्वारा किया गया है, तो आपका सिंपल इलेक्शन कमीशन और आपका ऑल इंडिया रेडियो के द्वारा स्टार्ट किया गया है। एक आ, क्या किया गया है कि स्टार्टअप, ठीक है, आ, एक जो द्रौपदी मुर्मू है, ध्यान से समझने, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, एक प्लेटफॉर्म स्पेशली वोमेन के लिए, ठीक है, जो महिला उद्यमी है, जो महिला बिजनेसमैन है, उनके लिए एक प्लेटफॉर्म लाया गया है जिनका नाम है हर स्टार्टअप, ठीक है, क्या नाम क्या, हर स्टार्ट, थोड़ी, ठीक है, हर स्टार्ट एक प्लेटफॉर्म लाया गया है जिसका नाम है हर स्टार्ट। तो ये प्लेटफॉर्म जो है बेसिकली लॉन्च किया गया किसके द्वारा, तो आपको याद रखना है द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया, तो हर स्टार्ट, ठीक है, किनके द्वारा, द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। बेसिकली किससे, महिला उद्यमियों के लिए है, ठीक है। और कहाँ किया गया था, तो अहमदाबाद गुजरात विश्वविद्यालय में किया गया था। बस इतना आपको याद रखना है, हर स्टार्ट किसने लॉन्च किया, तो याद रखना द्रौपदी मुर्मू पूछा जाएगा, ठीक है। अब याद रखना, अब दो तीन गांव के बारे में जो मैं बता रहा हूँ याद रखना। देखो सबसे पहले मडोड मोडेडा, ठीक है, आप थोड़ा मेरा टंग ट्विस्ट हो तो प्लीज आप सम, उसको अरेंज कर लेना, ठीक है, क्योंकि मेरा हिंदी थोड़ा मतलब द वे आई प्रोनाउंस ना इट्स लाइक थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है। तो मोडेरा, मोडेरा गांव जो है आपका, तो मोडेरा गांव जो है आपको याद रखिएगा, ठीक है, ट्वेंटी फोर सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव बन गया है, ठीक है। पहला क्वेश्चन मैंने क्या बोला, मोडेरा गांव कहाँ है आपका, गुजरात में। तो मोडेरा गांव जो है ट्वेंटी फोर सेवन पूरी तरीके से सौर ऊर्जा संचालित गांव बन गया। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, मध्य प्रदेश का एक गांव है जिसका नाम है बुरहानपुर, इसको वाटर सर्टिफाइड गांव इनको घोषित किया गया। किसका, बुरहानपुर, इसको वाटर सर्टिफाइड गांव। एक और याद रखिएगा, एक गांव है आपका पुल्लुमुली, ठीक है, क्या गांव है, पुल्लुमुली गांव है, कहाँ आपका, केरल में, जिसको हंड्रेड परसेंट डिजिटल साक्षर गांव घोषित किया गया है, ये भी याद रखिएगा। और एक गांव है आपका आगे पढ़ोगे त्रिपुरा में, जिसको पहला बायो विलेज घोषित किया गया, ठीक है, याद रखिएगा। अब याद रखना जयप्रकाश नारायण का जन्म उन्नीस सौ दो में हुआ था, आपको पता है, ठीक है। तो उन्नीस सौ दो में इनका जन्मदिन, आ, मतलब इनका जन्म हुआ था और ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो में इनका जन्मदिन हुआ था, ठीक है। जयप्रकाश नारायण कैसे भूल सकते हो, ठीक है उनको। तो याद रखिएगा जयप्रकाश नारायण का चौदह फीट का, ठीक है, ऊंची प्रतिमा लगा है, ठीक है, उनके एक सौ बीसवीं जयंती पे कहाँ, तो आपको याद रखना है कहाँ लगा है, तो आपका सारण जिले के सिताब दियारा में लगा है, आपको याद रखना है। तो ये पक्का आपका छपेगा, ठीक है, कि जो एक सौ दरोगा का भी एग्जाम दोगे ना, यही वाला क्वेश्चन आपका छपेगा, देखना प्री में, ठीक है, कि जो आपका चौदह फीट ऊंची प्रतिमा कहाँ लगा है जयप्रकाश नारायण का, तो आपको याद रखना है सारण जिले के सिताब दियारा में लगा है, ठीक है। और सिक्सटी एट में तो खैर फिक्स ही है इसका। चलिए उसके बाद आपको याद रखना है, ये, ये हो गया, यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है उस पर ही हमें डील करना है, आ जाइए यहाँ, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं हैदराबाद, ठीक है। तो हैदराबाद संयुक्त राष्ट्र विश्व, ठीक है, भूस्थानिक कांग्रेस का उद्घाटन किया गया है, United Nation geo local congress. Simple याद रखना कि हैदराबाद में क्या किया गया है, तो संयुक्त राष्ट्र विश्व भूस्थानिक कांग्रेस का। अब देखो तीन तरीके का कांग्रेस हमने पढ़ लिया। पहला हमने कांग्रेस क्या पढ़ा था, साइंस स्पेस कांग्रेस हमने कहाँ देखा? दिल्ली में देखा। दूसरा कौन सा देखा आपने कांग्रेस? मसाला कांग्रेस देखा। कहाँ देखा? मुंबई में देखा। अब यहाँ क्या है? संयुक्त राष्ट्र विश्व भू स्थानिक कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो हैदराबाद में किया गया, ठीक है, हैदराबाद में किया गया, याद रखिए। उसके बाद कोलकाता अगरतला एक्सप्रेस पे ट्रेन का हरी झंडी किनके द्वारा दिया गया है? तो याद रखिएगा कोलकाता अगरतला, तो ये है आपका द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है? हर स्टार्ट प्लेटफॉर्म किसने लॉन्च किया है? आपका मुर्मू ने। किसके लिए? महिला उद्यमियों के लिए। महिला जहां वर्ड लग गया मतलब समझ लो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद है आपका कि अरुणाचल और नागालैंड, याद रखिएगा ये दो स्टेट है पूर्वोत्तर भारत का जहां आपका एसपीए कानून, सपा कानून लागू कर दिया गया, जिस, जिसको बोला जाता है arm arm for special power act, ठीक है। आपको डायरेक्टली पूछा जाएगा कि एसपीए एक्ट कौन से दो राज्य में लगाया गया है, तो आपको याद रखना अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड। अरुणाचल प्रदेश में हमने रिसेंटली क्या सुना था, पूर्वोत्तर भारत का पहला फीड म्यूजियम, फिश म्यूजियम लगाया गया है आपका अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, याद रखना। चलिए उसके बाद है आपका, ठीक है, जो आपका केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय है उन्होंने एक रिपोर्ट जारी किया है, उसमें बताया गया कि सबसे ज्यादा, ठीक है, जो पर्यटक आए हैं विदेशी पर्यटक, वो कौन से स्टेट में आए हैं, ठीक है, रिपोर्ट के अनुसार तो वो है आपका महाराष्ट्र में और उसके बाद तमिलनाडु में, ठीक है। ताजमहल देखने नहीं गए, अगर ताजमहल नहीं देखने सब जाते तो वहाँ लोग ज़्यादा जाते। तो याद रखा केंद्रीय मंत्री ने, केंद्रीय जो हमारा पर्यटन मंत्रालय है, ठीक है, उनका जो रिपोर्ट आया सबसे ज़्यादा लोग पर्यटक कहाँ गए थे विदेशी पर्यटक, तो आपको महाराष्ट्र में, ठीक है, उसके बाद तमिलनाडु, ठीक है। अब ये देखो यही गाँव के बारे में बात करता हूँ, पुलू पुलुम पारा, पुलुम पारा, मैं पुलुम पुली बोल रहा था, ठीक है, पुलुम पारा जो पंचायत है, ठीक है, पुलुम पारा पंचायत याद रखना, केरल का जो पुलुम पुलुम पारा पंचायत है ये पूरी तरीके से डिजिटल साक्षर हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखिएगा अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड, ठीक है, जैसलमेर राजस्थान में क्या किया जा रहा है, 600 मेगावाट क्षमता का विश्व का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा और आपका सौर ऊर्जा संयंत्र चालू किया है। अब ये बहुत बड़ा बात है, ठीक है, कि अदानी अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने जैसलमेर राजस्थान में 600 मेगावाट क्षमता का विश्व का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र चालू किया। अब देखो राजस्थान का बात हो तो याद आना चाहिए कि हमने बात किया था सबसे बड़ा शिव भगवान का मूर्ति लगा है 269 फीट का, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद है आपको याद रखना है हरियाणा, हरियाणा के मानेसर में क्या हुआ है, एससीओ आतंकी विरोधी अभ्यास हुआ है और हरियाणा ने और भी बहुत सारी चीजें किया है, मैं ऊपर बताऊंगा, बट अभी याद रखना हरियाणा, हरियाणा ने हरियाणा का क्या हुआ है, तो एससीओ आतंक विरोधी जो अभ्यास हुआ है वो हरियाणा के मानेसर में आपको हुआ है, इतना आपको याद रखना है, ठीक है। हरियाणा सरकार ने क्या किया है आपको याद रखना है, दुबई सरकार के साथ समझौता किया है। किस चीज के लिए समझौता किया है, तो आपको आर्थिक गतिविधियों के सहयोग के लिए, ठीक है। और वही इजराइल के साथ भी किया है इसने, ठीक है। किसके लिए? इजराइल के साथ के लिए किया है, वाटर मैनेजमेंट के लिए। तो फिर से बता दो हरियाणा ने किया क्या है, ऐसे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट याद कर लो, ठीक है। आप आ गया तो हरियाणा सरकार ने आपने दो कंट्री के साथ, एक दुबई के साथ और एक इसराइल के साथ, दुबई के साथ आर्थिक गतिविधियों के लिए और इसराइल के साथ वाटर मैनेजमेंट के लिए, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट है, देखो तमिलनाडु सरकार ने, ठीक है, करूर और करूर और डिंडीगुल जिलों में स्थित, ठीक है, अब सिंपल आपको याद रखना है तमिलनाडु, ठीक है, कंदुवर पताल लोरिस सैंडल लोरिस अभ्यारण्य को अधिसूचित किया है, ठीक है। अब क्या किया है, इसको अधिसूचित कर दिया है, इसको बचाने के लिए, किसको बचाने के लिए, स्लेंडर लोरिस को बचाने के लिए, ठीक है। ये चीज़ अच्छे से याद रखना कि तमिलनाडु सरकार ने करूर और डिंडीगुल जिलों में स्थित करूर को पताल लोरिस अभ्यारण्य अधिसूचित कर दिया है। अब ये पताल लोरिस क्या है, आप देख लेना, एक जानवर है, ठीक है, याद रखना। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि जो केबल, ठीक है, cable stayed cum suspension bridge, ठीक है, तो ये बेसिकली कौन से न्यूज़ में था, तो याद रखना केबल स्टेट कम सस्पेंशन ब्रिज तो कृष्णा रिवर के ऊपर है और आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में है, ठीक है, याद रखना ये cable stayed cum suspension bridge Krishna river पे आंध्र प्रदेश और आपका तमिलनाडु के बीच में। उसके बाद एक पीएम किसान सम्मेलन कहाँ हुआ है, तो याद रखना दिल्ली में हुआ है। कुछ भी होता है किसान दिल्ली पहुंच जाते हैं, तो पीएम किसान सम्मेलन कहाँ हुआ है, दिल्ली में हुआ है, ठीक है। और मोदी जी इसमें प्रेजेंट थे, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा दो दिवसीय उद्घाटन भी मोदी जी के द्वारा किया था। तो पीएम किसान सम्मेलन कहाँ हुआ है, दिल्ली में हुआ है, ये चीज़ आपको याद रखना है, मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था, ठीक है। धन वर्षा योजना किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो याद रखना एलआईसी के द्वारा किया गया है। और याद रखना एशिया का लार्जेस्ट कॉम्प्रेस्ड बायोगैस प्लांट लगाया गया है, तो कहाँ आपका, कहाँ लगाया गया, तो संगूरा पंजाब में लगाया गया। तो सिंपल आपको आ जाएगा कि एशिया का सबसे लार्जेस्ट कॉम्प्रेस्ड बायोगैस, ठीक है, प्लांट कहाँ लगाया गया है, तो संगूरा आपको पंजाब में लगाया गया है, ठीक है। यहाँ जाइए आप, अब यहाँ आइए, असम ने क्या किया है, असम जो सरकार है, ठीक है, वो डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, आपको पूछा जाएगा कि कौन सी ऐसी सरकार है जो डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देने के गूगल के साथ समझौता किया है, तो असम सरकार, गूगल सरकार ने, गूगल सरकार बोलो, असम गवर्नमेंट और गूगल ने क्या किया है आपका, दोनों ने मिलके क्या किया है, डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए मेमोरेंडम साइन किया है। तो सिंपल असम गवर्नमेंट ने डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए गूगल के साथ समझौता किया है, ठीक है, बस इतना ही आपको याद रखना है। उसके बाद याद रखना है कि दिया जलाओ पटाखे नहीं अभियान कहाँ स्टार्ट किया गया था, तो दिल्ली में। और एंटी डस्ट अभियान भी कहाँ स्टार्ट किया, डस्ट कहाँ होगा, ज़्यादा दिल्ली में होगा, तो याद रखना दिया जलाओ पटाखे नहीं अभियान दिल्ली सरकार ने स्टार्ट किया। पूछा जाएगा कौन सा सरकार, तो दिल्ली सरकार, ठीक है। और एंटी डस्ट अभियान ये भी आपका दिल्ली सरकार ने ही स्टार्ट किया है, याद रखिएगा। वर्चुअल स्कूल आगे पर होगा, वर्चुअल स्कूल पहला, सबसे पहला ऐसा कौन सा यूटी है, चाहे आपका स्टेट है, जो वर्चुअल स्कूल स्टार्ट किया है वो भी आपका दिल्ली सरकार है, ठीक है। एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ क्या है कैसे, बस याद रखना, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें, ठीक है, कि एक वेबसाइट लॉन्च किया गया है, सिंपली क्या है, वेबसाइट नहीं है, बेसिकली एक ऐसा वेबसाइट होगा जहां फंड जमा किया जाएगा जो भी हमारे आर्म फोर्स है उनके लिए। तो याद रखना माँ भारती सपूत, ठीक है, वेबसाइट को लॉन्च किया गया है। तो वेबसाइट का नाम क्या है, माँ भारती के सपूत। ये क्या होगा, तो ये फंड इकट्ठा करेगा। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में सशस्त्र बल कोष ये फंड जारी करेगा, ठीक है। तो सिंपल याना आर्म फोर्स के लिए एक फंड के लिए वेबसाइट जारी किया गया है जिसका नाम है माँ भारती के सपूत, और किसने लॉन्च किया है, तो राजनाथ सिंह ने लॉन्च किया है। याद रखिएगा दुर्गावती टाइगर रिजर्व मैंने बताया था, न्यूज़ में था, कहाँ आपका मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश एमबीबीएस कोर्स को पहली पहला ऐसा स्टेट होगा जो एमबीबीएस कोर्स को हिंदी में लागू करेगा, ठीक है। ये भी चीज़ आपको याद रखिएगा। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि टोटल आ, हाँ ये याद रखना कि ऑनेस्टी शॉप, ऑनेस्टी शॉप कहाँ लागू किया गया था, कौन कहाँ के स्कूल में स्टार्ट किया गया था ऑनेस्टी शॉप, तो आपको याद रखना है केरल के स्कूल में, काफ़ी न्यूज़ में था ये, ठीक है। बच्चों को क्या कर दिया जाता है, दुकान खोल के दिया दिया दे दिया जाता है, सब सामान वहाँ रखा हुआ है, कोई आदमी नहीं है वहाँ, बस आपको जाना है, सामान लेना है, पैसा खुद ब खुद डाल के आ जाना है, ठीक है। तो ऑनेस्टी शॉप ईमानदारी की दुकान कहाँ स्टार्ट किया गया था, आपको याद रखना है ये है आपका केरल में, ठीक है, याद रखना। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाता है, याद रखना कि टोटल अब जो ब्लू फ्लैग सर्टिफाइड जो हमारा समुद्र के तट हो गए हैं वो हो गए हैं अब बारह, ठीक है। तो टोटल अब कितने हैं, अब ब्लू आ, मतलब ब्लू फ्लैग सर्टिफाइड आपके जो तट है हमारा समुद्री तट टोटल बारह हो गए। ये कौन जारी करता है, तो डेनमार्क के एक फाउंडेशन है, ठीक है, डेनमार्क का के फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन, याद रखना फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन द्वारा दो और, ठीक है, जो हमारा इंक्लूड किया गया है, एक है मिनिकोई मिनिकोई थूटी और एक है कदमत तट। सिंपल याद रखना, एक है मिनिकोय एक है कदमत, ये दो तट ऐसा है मिनिकोय कदमत, कहाँ का, आपका लक्षद्वीप का, याद रखना। तो सबसे पहले याद रखोगे टोटल ब्लू फ्लैग सर्टिफाइड हमारा जो समुद्री तट कितने हो गए हैं, तो आपको याद रखना है बारह तट हो गए हैं। दूसरा याद रखोगे दो लेटेस्ट जो एड हुआ है वो कौन है, तो मिनिकोय थूटी मिनिकोय और आपका कदमत तट, कौन इसको देता है ये चीज, तो याद रखना डेनमार्क का है foundation for environment and education द्वारा, जो कि लक्षद्वीप का ये दो द्वीप था। उसके बाद आप आ जाइए, उसके बाद ये भारत, अब ये याद रखना असम के बारे में मैंने अभी ऊपर बात किया था, असम सरकार क्या कर रही है, तो आपका गूगल के साथ मिलकर डिजिटल जो एजुकेशन है उसको बढ़ावा दे रही है अपने स्टेट में। उसी तरीके से भारत में जंगलों के बाहर पेड़ कार्यक्रम ये किसने स्टार्ट किया है, तो सिंपल आपको पूछा जाएगा, ठीक है, कि भारत में जंगल के बाहर पेड़ कार्यक्रम किसने स्टार्ट किया, मतलब जंगल से बाहर भी पेड़ लगाने का, ठीक है, तो ये आपका आसाम, जिसने मैंने आपको कराया था जुडिमा, जुडिमा वाइन, जुडिमा वाइन याद है, जुडिमा दारू कहाँ का, इसको जीआई टैग मिला था आसाम का, ठीक है, सब ट्रिक से करवाया हुआ है। उत्तर प्रदेश सरकार, ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार रानी टाइगर रिजर्व, ठीक है, तो रानीपुर टाइगर रिजर्व चर्चा में था, मैंने आपको बताया था, ये आपका उत्तर प्रदेश सरकार, याद रखिएगा रानीपुर टाइगर रिजर्व, ठीक है। और यही उत्तर प्रदेश सरकार में कौन सा एक हाथी का रिजर्व बना है, तो तराई हाथी रिजर्व। अब याद रखिएगा ऑपरेशन चक्र सीबीआई द्वारा, ठीक है, तो ऑपरेशन चक्र इसके द्वारा जारी किया गया सीबीआई द्वारा, और मेन इसका काम क्या है, तो इसका जो है साइबर क्राइम को रोकना। तो सिंपल पूछा जाएगा सीबीआई चक्र किसने लॉन्च किया है, तो आपको या सॉरी ऑपरेशन चक्र किसने लॉन्च किया है, तो ये क्या है सीबीआई ने किया है। मेन इसका एम क्या है, तो आपका साइबर क्राइम को कम करने के लिए, ठीक है, याद रखिएगा। अब ये हम लोग आते हैं सितंबर में। सबसे पहले याद रखोगे जो हमारी वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन, उन्होंने एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ई पर सबसे पहले याद रखना एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है भारत विद्या। किसने लॉन्च किया है, तो निर्मला सीतारमन ने किया। इसका काम क्या होगा, तो ये बेसिकली हमें नॉलेज देगा, ठीक है, कल्चर के बारे में, साइंस के बारे में और बहुत सारी चीज़ों के बारे में हमें नॉलेज देगा। तो सिंपल भारत विद्या पोर्टल किसने लॉन्च किया है, निर्मला सीतारमन ने किया है। क्या के लिए, तो नॉलेज देगा about culture, science and all, ठीक है, इतना याद रखना। उसके बाद याद रखना है जो हमारा ट्वेल्थ, ठीक है, महारत्न कंपनी कौन बन गई है, तो आपको याद रखना है वह है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जिसका नाम है आरईसी। तो डायरेक्टली आपको पूछा जाएगा कि बारहवां महारत्न कंपनी कौन बन गया है, तो आपको याद रखना है ट्वेल्थ नंबर का वो है आरईसी। इससे पहले वाला कौन था, ग्यारहवें नंबर का, तो पीएफसी, पावर फाइनेंस, ठीक है, corporation, PFC, PFC power finance corporation, ठीक है। और बारहवां कौन बना है, आरईसी बना है, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। उसके बाद आपको याद रखना है, क्या याद रखना है कि जो आपका पूर्वोत्तर भारत है, ठीक है, वहां आपको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए, क्या टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए पूर्वोत्तर भारत में क्या क्या सम्मेलन हुआ है, वर्चुअली तौर से एक सम्मेलन हुआ है, तो सिम्फोनी, सिम्फोनी। तो सिंपल आपको पूछेगा सिम्फोनी क्या है, तो ये टूरिज्म रिलेटेड है, नॉर्थ ईस्ट में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, याद रखिएगा। सिक्किम में क्या किया गया है, नॉर्थ सिक्किम में बेसिकली क्या किया है, सिंपली सिक्किम में याद है, नॉर्थ सिक्किम उसका डिस्ट्रिक्ट है एक्चुअली, ठीक है। तो नॉर्थ सिक्किम में क्या किया गया, पहला, ठीक है, हिमखलन, जिसको बोला जाता है एवलेंची मॉनिटरिंग सिस्टम, पहला हिमखलन निगरानी रेडार। तो सिंपल पूछा जाए कि पहला हिमखलन निगरानी रेडार कहाँ लगाया गया है, भारतीय सेना के द्वारा, ये भी चीज आपको याद रखना है। तो भारतीय सेना के द्वारा पहला हिमखलन जो आपका मॉनिटरिंग सिस्टम जो लगाया गया, ये लगाया गया है आपका कहाँ, तो ये लगाया गया है आपका कहाँ, तो आपका सिक्किम में लगाया गया है, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा जो हड़प्पा, जो हड़प्पा म्यूजियम बना, जो हड़प्पा इंडस वैली सिविलाइजेशन जो आपने पढ़ा था, ठीक है, तो हर उसी आ, तो उसका क्या बनाया जा रहा है, म्यूजियम बनाया जा रहा है। तो हड़प्पा जो सभ्यता था उसका म्यूजियम बनाया जा रहा है, कहाँ मनाया जा रहा है, तो राखीगढ़ी हरियाणा में मनाया जा रहा है। और हड़प्पा आपको पता होना चाहिए कब इसका खुदाई किया गया था, तो उन्नीस सौ इक्कीस में किया गया था। किसने, तो दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था, ठीक है। बट मेनली अभी आपको इतना याद रखना है कि राखीगढ़ में हड़प्पा म्यूजियम बन रहा है, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा पोषण उत्सव, पोषण उत्सव मनाया गया है। पोषण उत्सव जो मनाया गया कहाँ कब से कब तक, तो 30 अक्टूबर से 30 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर के बीच में क्या मनाया गया, पोषण उत्सव। किसके द्वारा, तो ministry of ministry of women and child development, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। सिंपल ये डेट जरूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो 30 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर तक पूछ लिया जाता है। तो पोषण उत्सव पहला पॉइंट तो ये पूछा जाएगा कि किसने स्टार्ट किया पोषण उत्सव, तो आपको याद रखना है ministry of women and child development, 30 सितंबर से 2 अक्टूबर, याद रखिएगा, ठीक है। अब याद रखिएगा दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट, ठीक है, रिलायंस लगा रही है कहाँ, गुजरात में। तो गुजरात के, ठीक है, गुजरात के ही हजारी, हजारी में रिलायंस इंडस्ट्री क्या लगा रही है, गुजरात के हजारी में वर्ल्ड का लार्जेस्ट कार्बन फाइबर प्लांट लगा रही है। मैं शॉर्ट में पूरा करवा रहा हूँ, बस दिमाग में ध्यान रखना। सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट कहाँ लगाया जा रहा है, गुजरात में लगाया जाए, गुजरात के हजारी में, ठीक है। और कौन लगा रहा है, तो आपका रिलायंस लगा रहा है, ठीक है। उस, इस चीज़ के बारे में मैंने जस्ट अभी डिस्कस किया था कि पहला वर्चुअल स्कूल कौन ये कर रहा है, तो दिल्ली सरकार का। वर्चुअल स्कूल का मतलब क्या समझ है, बहुत लोग ऐसे होते हैं, ठीक है, मेटावर्स आपने सुना होगा, मेटावर्स अगर नहीं सुना है तो ये एक नया वर्ड है, ठीक है, आप इसके बारे में पढ़िएगा। आप घर पे ही रहोगे, यहीं से आप स्कूल में पहुंच जाओगे, ठीक है। तो ये फर्स्ट वर्चुअल स्कूल जो स्टार्ट किया गया दिल्ली सरकार के द्वारा, ये उनके लिए होंगे जो मतलब सक्षम नहीं है आपका स्कूल आने के लिए, ठीक है। अब याद रखिएगा दिल्ली सरकार पहला वर्चुअल स्कूल। उसके बाद याद रखिएगा एक साइबर सिक्योरिटी प्रैक्टिस किया गया, बोलते हैं ना अभ्यास किया गया, साइबर सिक्योरिटी अभ्यास किया गया है, जिसको नाम दिया गया सिनर्जी। क्या नाम दिया गया है, सिनर्जी। तो सिनर्जी क्या है आपको सिंपल पूछ लिया जाएगा, तो आपको याद रखना है साइबर सिक्योरिटी प्रैक्टिस है सिनर्जी, याद रखिएगा। किसके मतलब computer emergency response team India के द्वारा ये अ, अ, मतलब ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें तेरह देश ने भाग लिया था, ठीक है। तो सिंपल आपको पूछेगा ये, ठीक है, कि साइबर सिक्योरिटी प्रैक्टिस सिनर्जी, तो सिनर्जी बेसिकली क्या है, तो साइबर सिक्योरिटी अभ्यास है, आपको ये पूछा जाएगा, जो आपको पता रहना चाहिए, ठीक है। याद रखिएगा एचडीएफसी ने क्या किया है, तो बैंक ऑन व्हील्स, ठीक है, व्हील्स के ऊपर बैंक, तो बैंक ऑन व्हील्स मतलब ये क्या होगा, मोबाइल होगा। मोबाइल इन द सेंस एक जगह से दूसरा जगह जो बैंक जा सकता है, ठीक है। तो बैंक ऑन व्हील्स कहाँ स्टार्ट किया गया है, तो आपका गुजरात में किया गया। गुजरात देख रहे हो हर चीज़ में कुछ ना कुछ कर ही रहा है, हर चीज़ इंडस्ट्री लग रहा है, नया नया इनोवेशन हो रहा है, हर चीज़ हो रहा है, ठीक है। और हमारे राज्य में क्या हो रहा है, जातिगत जनगणना हो रही है, ठीक है, तो वो भी पूछा जाएगा जातिगत जनगणना कितने चरण में हो रहा है, तो दो चरण में हो रहा है, वो भी चीज याद रखिएगा। तो बिहार के मुख्यमंत्री आपको पता है रबर डैम, सबसे बड़ा रबर डैम, इंडिया का सबसे बड़ा रबर डैम, ठीक है, जिसका नाम दिया गया आपको पता होगा गया जी डैम नाम दे दिया गया है। तो सबसे बड़ा जो रबर डैम है वो फाल्गु नदी पे गया में, और इसका जो लेंथ है याद रखिएगा 411 मीटर। ऐसे यहाँ चौड़ाई गलती दिया होता बुक में 95.5 मीटर चौड़ाई है, बट I don't think कि चौड़ाई इसका पूछा जाएगा, लंबाई पूछा जा सकता है, तो 411 मीटर। तो सिंपल याद रखना, सबसे बड़ा रबर डैम कौन सी नदी पे, फाल्गु नदी पे, 411 मीटर इसका लेंथ है, ठीक है, कितना 411 मीटर। इसका नाम चीज का गया जी डैम भी रखा गया है, ठीक है। उसके बाद आगे आ जाइए आप लोग, गुजरात सरकार, ठीक है, याद रखना आप दो तीन चीज मैं बताऊंगा। सबसे पूछ, पहला पूछा जाएगा कि ड्रोन पॉलिसी, पॉलिसी मतलब होता है नीति, ठीक है। तो पहला ड्रोन पॉलिसी कौन सा ऐसा स्टार स्टेट है, ठीक है, राज्य है जिसने ड्रोन पॉलिसी, ड्रोन पॉलिसी लाया, पहला ड्रोन पॉलिसी लाया, तो आप बोलोगे हिमाचल प्रदेश। और पूछेगा कि पहला tourism policy, film tourism policy किसने लाया है, तो आप बोलोगे गुजरात। तो पहला सिनेमा पर्यटन नीति कौन लाया है, तो गुजरात लाया है। और पहला ड्रोन नीति कौन लाया है, तो हिमाचल प्रदेश लाया है। दोनों दिमाग में छाप लीजिए, ठीक है। अब विहान एआई, सिंपल याद रखना, ये एक एआई है, किसके द्वारा लॉन्च किया है, तो टाटा ग्रुप के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। Vihaan AI, not that much important, पर याद रखिएगा विहान एआई आपका टाटा ग्रुप, ठीक है। अब याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्वच्छ सुजल प्रदेश, तो याद रखना अंडमान एंड निकोबार को क्या घोषित कर दिया गया, स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित कर दिया गया है। तो सिंपली आपको पूछा जाएगा स्वच्छ सुजल प्रदेश किसको घोषित कर दिया गया, तो अंडमान एंड निकोबार को घोषित कर दिया गया है। और सदाबहार वन तीन जगह पाए जाते हैं पूरे भारत में, एक है आपका वेस्टर्न घाट, ठीक है, दूसरा है आपका ये अंडमान एंड निकोबार में भी सदाबहार वन पाए जाते हैं, ये चीज़ आपको याद रखना है। जागृत कार्यक्रम आपको पूछा जाएगा जागृत कार्यक्रम किससे रिलेटेड है, तो याद रखना एजुकेशन से रिलेटेड है, ठीक है। और ये जो जागृत कार्यक्रम है बेसिकली 8 से 12वीं छात्रों के लिए ये स्टार्ट किया गया है केंद्रीय मंत्री आपका धर्मेंद्र प्रधान। तो आपको याद रखना है जागृत कार्यक्रम किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, तो आपका शिक्षा मंत्री के द्वारा धर्मेंद्र प्रधान, 8 से लेके 12वीं तक के लिए है, ये आप याद रखना डायरेक्टली सिंपल, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है, ठीक है, कि पहला लिथियम बैटरी फैक्ट्री जो लग रहा है, लिथियम, हर जगह लिथियम का बैटरी यूज होता है, तो उसका पहला फैक्ट्री कहाँ लग रहा है, तो आपको याद रखना आंध्र प्रदेश। और याद रखना ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का जो रैंकिंग निकला था, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो इसमें टॉप पे कौन था, तो उसमें आपका आंध्र प्रदेश ही जो था टॉप पे था, ये भी चीज़ आपको याद रखिएगा, ठीक है। अब याद रखना जो उत्तराखंड है, उत्तराखंड को एक अवार्ड मिला है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड मिला है। इसको जो अवार्ड मिला है बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म ठीक है, डेस्टिनेशन का अवार्ड मिला है। तो सिंपल याद रखना, इसको टूरिज्म का अवार्ड मिला है, वो भी किसके लिए, आपका एडवेंचर के लिए। तो बेस्ट टूरिज्म एडवेंचर टूरिज्म के लिए जो इसको अवार्ड मिला है, किसको मिला है, आपका उत्तराखंड। अब याद रखना वर्ल्ड टूरिज्म डे ये पूछा जाता है, तो वर्ल्ड टूरिज्म डे कब मनाते हैं, तो 27 सितंबर। और बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन का अवार्ड किसको दिया गया है, तो आपको याद रखना है वो है आपका उत्तराखंड, ठीक है, याद रहेगा। अब जो है एक नया जो फ्लैग है ना, फ्लैग पता है, तो जो हमारा नेवी है उसके लिए एक नया फ्लैग जारी किया गया है, उस फ्लैग का नाम क्या है, तो आपको याद रखना है निशान, ठीक है। नेवी के लिए नया फ्लैग जारी किया गया है निशान, जिसको प्रधानमंत्री मोदी ने किया था, कहाँ किया था, केरल कोची में किया था, याद रखिएगा। फ्लैग का नाम क्या है, तो निशान है, ठीक है। अब क्या है कि एक आ, ऐसे मैंने बहुत बार ये सब चीज़ करवाया आपको कि एक नया बस, ठीक है, सीएनजी बेस्ड एक बस, देखो यहाँ लिखा है कि एक देखो भारत का पहला सीएनजी तरल प्रकृति, वो सब उतना करने का जरूरत नहीं है, इतना समझदार हो आप। पहला सीएनजी, सीएनजी वाला ग्रीन ट्रक लॉन्च किया गया, ठीक है, सीएनजी वाला कॉम्प्रेस नेचुरल गैस, गैस वाला कहाँ लॉन्च किया गया है, तो आपको याद रखना है पुणे में किया गया है, ठीक है। और इसका कंपनी कौन है, तो ब्लू एनर्जी मोटर्स। मैंने एक चीज और करवाया था, पहला डबल डेकर, ठीक है, स्मार्ट इलेक्ट्रिक बस कहाँ जारी किया गया था, तो ये आपका मुंबई में किया गया था, ठीक है। अब याद रखना कृतज्ञ 3.0, ठीक है, कृतज्ञ 3.0 किनके द्वारा लॉन्च किया गया, तो Indian Council of Agriculture Research. Simple directly पूछा जाएगा, कृतज्ञ कॉफर कृषि, कॉफर कृषि, इस तरीके से याद रखना। तो कृतज्ञ 3.0 भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा ये लॉन्च किया गया है, कृतज्ञ 3.0, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद है आपको याद रखना है गुजरात के भावनगर में सीएनजी टर्मिनल का शिलान्यास किया गया था। सीएनजी टर्मिनल का उद्घाटन कहाँ किया गया, सीएनजी बस का ऊपर हमने बात की, ये क्या है, सीएनजी टर्मिनल है, कहाँ, तो गुजरात में इसका उद्घाटन किया गया था। क्या है ये, सीएनजी टर्मिनल का उद्घाटन किया गया था, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इनसाइट 2022, क्या मैंने बोला, इनसाइट 2022 कॉन्फ्रेंस हुआ है, सम्मेलन हुआ है जिसका नाम था इनसाइट 2022, ये कहाँ हुआ है, तो इनसाइट 2022 जो हुआ है ये हुआ है आपका दिल्ली में। इसका मेन क्या था, तो जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है उसको प्रमोट करना, ठीक है, और लोगों को, ठीक है, जो पब्लिक सर्विसेज होते हैं, व्हीकल सर्विसेज होते हैं, चाहे वो बस हो मेट्रो हो, उसको ज़्यादा यूज़ करने के लिए, ठीक है। तो इनसाइट 2022 कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ है, तो ये दिल्ली में हुआ है, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। अब याद रखना है आवास और शहरी मामला मंत्रालय, ठीक है, स्वच्छ टॉयकथॉन, आपको पूछा जाएगा कि स्वच्छ टॉयकथॉन कहाँ स्टार्ट किया गया है, ठीक है, तो आप क्या बोलोगे, स्वच्छ टॉयकथॉन कहाँ स्टार्ट किया गया है, तो याद रखना ये आपका किया गया है कहाँ, बेसिकली इसमें क्या था मैं बताता हूँ आपको। स्वच्छ जो टॉयथॉन है, सितंबर में आवास और शहरी मंत्रालय ने स्वच्छ टॉयथॉन प्रतियोगिता का लॉन्च किया, इसका उद्देश्य खिलौने। बेसिकली आपको डायरेक्टली ये पूछा जाए कि स्व-, जो स्वच्छ टॉयथॉन है, ठीक है, पहला तो इसको किसने लॉन्च किया था, आवास और शहरी मामला मंत्रालय। इसमें क्या है कि जो भी खिलौना बनाते हैं, ठीक है, उसमें क्या है कि कचरे का यूज़ करना है। तो सिंपल आपको पूछा जा सकता है कि स्वच्छ टॉयथॉन जो है बेसिकली किससे रिलेटेड है, तो ये खिलौना से रिलेटेड है, ठीक है। और किसने लॉन्च किया, तो ministry of home and urban affairs, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। उसके बाद है आपका, मैंने बता दिया कि दिल्ली में क्या किया गया, इनसाइट 2022 कॉन्फ्रेंस लॉन्च किया गया इलेक्ट्रिकल व्हीकल को और ज़्यादा प्रमोट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा एलविज अजी हजारिका, ठीक है, उत्तरी चैनल को पार करने वाले पहले दुनिया के सबसे, सिंपल याद रखना, उत्तरी चैनल को पार करने वाले सबसे ज़्यादा उम्र वाला जो है उसका नाम क्या है, एलविज अजी हजारिका, ठीक है, उत-, जो ये के नॉर्थ ईस्ट के रहने वाले हैं, ठीक है। ई फास्ट पूछा जाएगा कि ई फास्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो अभी आपको याद रखना ई फास्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो नीति आयोग के द्वारा ई फास्ट लॉन्च किया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये फ्रेट कॉरिडोर जो होता है, मालगाड़ी ये सब, ठीक है, माल ढोने वाला, तो सिंपल उतना नहीं पूछेगा, बोला पूछा जाएगा कि ई फास्ट किसने लॉन्च किया, तो नीति आयोग ने किया है, ठीक है। और ये किससे रिलेटेड है, तो एक फ्रेट प्लेटफॉर्म है, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद सिंपल याद रखना जो हमारा जो, जो पूर्वी, ठीक है, पूर्वी का जो लास्ट चौकी है आर्मी का, उसका नाम क्या था, किबुतु सैन्य चौकी, उसका नाम चेंज करके क्या कर दिया जाएगा, आपका जनरल बिपिन रावत चौकी कर दिया जाएगा, ठीक है, इतना ही याद रखना। उसके बाद है कि आपका जो ऑर्गन डोनेट करते हैं ना, उसको और बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, स्वास्थ्य संबल भारत, ठीक है, सम्मेलन या कॉन्फ्रेंस, तो सिंपल आपको याद रखना है स्वस्थ संबल भारत कॉन्फ्रेंस सम्मेलन किससे रिलेटेड है, तो ऑर्गन डोनेशन से ये रिलेटेड है। ये चीज़ याद रखना कि भारत में अंगदान को बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया है, तो स्वास्थ्य संबल भारत सम्मेलन किया गया है, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। अब याद रखना राष्ट्रपति भवन से लेके इंडिया गेट का जो पथ है उसका नाम क्या कर दिया गया है, राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक जाने वाला जो मार्ग था, राजपथ था, उसका नाम चेंज करके क्या क्या कर दिया गया, कर्तव्य पथ कर दिया। अगेन किसके द्वारा, आपका केंद्रीय आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा, ministry of ministry of home and urban affairs. कौन है इनके मंत्री, मिनिस्ट्री ऑफ होम आपको पता है, वो है हमारे जिन्होंने क्या चौदह फीट का जो सारण डिस्ट्रिक्ट में जेपी नारायण का उद्घाटन किए है मूर्ति का, कौन, आप नीचे कमेंट करोगे, मोदी के फ्रेंड, बेस्ट फ्रेंड। चलिए उसके बाद आपको याद रखना है त्रिपुरा, हम यही चीज़ के मैं बात कर, अमित शाह के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। त्रिपुरा में स्थित, ठीक है, मैंने क्या बोला था, पहला बायो विलेज, ठीक है, पहला बायो विलेज, तो फर्स्ट बायो विलेज नाम क्या है इसका, दासपारा विलेज। कहाँ है ये दासपारा विलेज, तो आपको याद रखना है त्रिपुरा में। रासायनिक खादों के उपयोग को कम, सिंपल याद रखना, पहला ये पह, पहला परिवर्तित जैव गांव, पहला जैव गांव कौन है, तो आपको याद रखना दासपुरा विलेज, आपको याद रखना है आपका त्रिपुरा, ठीक है, याद रहेगा। चलिए उसके बाद याद रखिएगा, ठीक है, मंथन, ठीक है, मंथन जो प्रोग्राम है, ठीक है, मंथन जो दो दिवसीय प्रोग्राम हुआ था, सम्मेलन हुआ था, किनके द्वारा स्टार्ट किया गया मंथन प्रोग्राम, तो ये एन एच ए आई के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ठीक है, बेंगलुरु में हुआ है मंथन प्रोग्राम, आप समझ गए हो एन एच ए आई के द्वारा किया गया, तो नितिन गडकरी जी ने इसका उद्घाटन किया है। मंथन प्रोग्राम बेंगलोर और नितिन गडकरी, इतना ही याद रखना है आपको, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा सेंटर स्टेट, जितने भी सेंटर है, सेंटर मतलब यूनियन, राज्य मतलब जो मेन सरकार है, यूनियन जो बैठी हुई है, और स्टेट के जितने भी सचिव है, ठीक है, तो उनका क्या हुआ था आपका देखो सेंटर राज्य विज्ञान सम्मेलन, ये कहाँ हुआ था, तो आपका अहमदाबाद में हुआ था, और पीएमजी भी इसमें प्रेजेंट है डायरेक्टली, इतना ही याद रखना है ताकि अच्छा संबंध बने राज्य और आपका संघ के बीच। उसके बाद याद रखना है कि कांग्रेस ने भारत जोड़ो यात्रा, काफ़ी न्यूज़ में याद रखें, तो भारत जोड़ो जो यात्रा है वो 12 स्टेट से होकर गुजरेगी और 150 दिन तक चलेगी, कन्याकुमारी से कश्मीर तक, ठीक है, ये याद रखना, भारत जोड़ो यात्रा 150 दिन 12 स्टेट से गुजरेगी। उसके बाद आपको याद रखना है, उसके बाद याद रखना है, ये इधर आ गया, देखिए गुजरात में क्या किया गया, देखो गुजरात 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 में अभी आपने देखा, ठीक है, बहुत सारे चीज़ लगाया जाए, उसमें एक और चीज़ जो सेमीकंडक्टर, ठीक है, सेमीकंडक्टर का वहाँ प्रोडक्शन होगा गुजरात में, उसके लिए क्या किया गया है, दो कंपनी वेदांता एंड फॉक्सकॉन से वहाँ की सरकार ने क्या किया है, मतलब समझ लो कि साइन हुआ है कि गुजरात सरकार और राज, गुजरात सरकार ने राज्य में सेमीकंडक्टर था, मतलब मैन्युफैक्चरिंग के लिए दो कंपनी से उन्होंने हाथ मिलाया है, सिंपल याद रखना है, Gujarat semiconductor production, Vedanta and Foxconn, ठीक है, दो कंपनी का नाम याद रखना है, ठीक है। अब याद रखना लोथल में क्या किया जाए, राष्ट्रीय समुद्री विरासत संस्थान बनाया जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लोथल का है आपका गुजरात में, ठीक है, तो लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत संस्थान बनाया जा रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोथल को हम लोग क्या बोलते हैं पता है, छोटा हड़प्पा भी बोलते हैं इसको, ठीक है, लोथल को। लोथल कौन से नदी के किनारे, भोगवा नदी के किनारे, ठीक है। चलिए नीति आयोग, अब ये सिंपल याद रखना, आपको पूछा जाएगा कि जीरो कैंपेन, ठीक है, मैंने एक क्या कर रहा था, ई फास्ट, ई फास्ट किसने स्टार्ट किया है, नीति आयोग ने। उसी तरीके से जीरो कैंपेन किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, तो नीति आयोग के द्वारा एक स्टार्ट किया गया है, ठीक है। इसमें क्या है कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल को यहाँ भी प्रमोट किया जाएगा ताकि जो एयर का जो क्वालिटी है वो और इम्प्रूव हो पाए। तो आपको याद रखना है जीरो कैंपेन नीति आयोग और इलेक्ट्रिकल व्हीकल को आपको और मतलब उसको सपोर्ट करना है कि लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज करें, ठीक है।
तो नीति आयोग द्वारा याद रखिएगा कौन सा कैंपेन स्टार्ट किया गया, तो आपको याद रखना है नीति द्वारा शुरू किया गया शून्य अभियान की पहली वर्षगांठ के लिए नई दिल्ली में शून्य फोरम का आयोजन किया गया है। तो याद रखना शून्य फोरम आए, शून्य कैंपेन आए, एयर को ठीक करना है, इलेक्ट्रिक व्हीकल को और बढ़ावा देना है, नीति आयोग आपको याद रखना है। उसके बाद याद रखिएगा पहला पहला वानिकी, ठीक है, पहला वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ बन रहा है, तो आपको तेलंगाना में बनना है। इसी तरीके से मैं बोलूँ कि बिहार में वानिकी कॉलेज कहाँ बना है, तो मुंगेर में बना है। और मुंगेर में ही क्या होगा आपका दूसरा हमारा टाइगर रिजर्व भी बनेगा। और पहला टाइगर रिजर्व कहाँ है हमारा, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व पश्चिमी चंपारण में, को रिलेट करना है, ठीक है। और याद रखना है कि पहला वानिकी विश्वविद्यालय भारत का कहाँ होगा, तो तेलंगाना में बनेगा। और याद रखिएगा इन्होंने अपना सचिवालय का नाम चेंज करके तेलंगाना ने बी आर अंबेडकर पे उन्होंने अपना सचिवालय का भी नाम कर दिया, ठीक है। डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम, अब याद रखना इंदौर, इंदौर एक ऐसा शहर होगा जिसमें क्या होगा, डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम यूज किया जाएगा। मतलब हर एक आदमी का अपना एक कोड होगा। मान लो आपका मैंने नाम रख कोड दे दिया सी टू, वो आपका स्पेशल कोड है, उसके जरिए आपका पूरा एड्रेस बायोडाटा सब चीज़ निकल जाएगा, ठीक है, आप कहाँ हो क्या हो। तो डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम कहाँ स्टार्ट किया गया, इंदौर में स्टार्ट किया है, याद रखिएगा। बिहार सरकार बहुत इंपॉर्टेंट है, नो बैग डे और खेल पीरियड, तो स्कूल में नो बैग डे और खेल पीरियड स्टार्ट करने वाला कौन बन गया है, तो आपको याद रखना है वो है आपका बिहार सरकार, नो बैग डे और खेल पीरियड, ठीक है। गुरुग्राम में मैंने बताया था ग्रेन एटीएम, ठीक है, अनाज निकलेगा एटीएम से, ठीक है, अनाज एटीएम कहाँ लाया गया था, तो गुरुग्राम में। और इसी तरीके का एक नया एटीएम स्टार्ट किया गया है गोल्ड, मतलब पैसा डालोगे तो उसमें से गोल्ड निकलेगा, कहाँ, तो हैदराबाद में। तो गोल्ड एटीएम आपका हैदराबाद और ग्रेन एटीएम आपका गुरुग्राम। सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क, आपको पूछा जाएगा कि सबसे बड़ा जंगल जंगल सफारी पार्क कहाँ बनाया जा रहा है, तो आपको याद रखना है गुरुग्राम में बनाया जा रहा है, ठीक है। राजस्थान ने महिला निधि प्रोग्राम स्टार्ट किया है, आपको याद रखना राजस्थान महिला निधि प्रोग्राम कहाँ स्टार्ट किया गया आपका। और जैसे कि हम नेशनल नेशन अभी अभी आपने क्या कर दिया, हम लोग ने, मतलब हम लोग ने नहीं, ठीक है, मोदी जी की सरकार ने क्या किया, आपका राजीव गांधी खेल रत्न का नाम चेंज करके दिया ध्यानचंद खेल रत्न रख दिया। उसी तो राजस्थान ने क्या किया है कि अपना जो एक खेल रत्न के जगह, मतलब जो राजीव गांधी खेल रत्न एक अवार्ड स्टार्ट किया है, ठीक है, किसने, तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड किसने स्टार्ट किया, तो राजस्थान। और राजस्थान महिला निधि स्कीम आपको याद रखना है। चीन, चीन तो चीन ही है, सूंघने वाली कोरोना वैक्सीन को मंजूरी दे दिया है, किसने, चीन ने सूंघने वाली कोरोना वैक्सीन को मंजूरी दे दिया है। मैंने आपको बताया था छत्ता स्कीम उड़ीसा सरकार ने स्टार्ट किया है, आपको पानी जो आपका जल संचयन के लिए, मतलब वाटर हार्वेस्टिंग के लिए, जो भी बारिश होगा उसका पानी का बचाने बचाने के लिए, ठीक है। ये भी चीज़ मैंने बताया था कि राजस्थान संस्कार केंद्र खोला है, ठीक है। तो पूछा जाएगा संस्कार केंद्र कहाँ खोला गया, तो राजस्थान के टोटल कितने संस्कार हैं हमारे, तो सोशल संस्कार हैं, वेद वैदिक में आपने पढ़ा होगा, वैदिक जब आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ रहे होगे तो संस्कार केंद्र आपको राजस्थान याद रखना है, ठीक है।
याद रखोगे। तेलंगाना सरकार, मैंने बताया पहला फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी खोला गया, वाणिज्यिक विश्वविद्यालय, और बी आर अंबेडकर के नाम पे रखने की घोषणा की है, ठीक है। तेलंगाना सरकार ने अपना सचिवालय का नाम, ये भी चीज़ मैंने आपको ऊपर समझा दिया था, ठीक है। याद रखना BEE, BEE bureau of energy efficiency ने क्या किया, आगन स्कीम स्टार्ट किया या प्रोग्राम स्टार्ट किया है, ठीक है। तो ऊर्जा दक्षता ब्यूरो जिसको हम लोग बोलते हैं ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने आगन 2022, आपको सिंपल डायरेक्टली पूछा जाएगा कि आगन 2022 किसने स्टार्ट किया है, तो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। इसका उद्देश्य क्या है, तो कार्बन उत्सर्जन को कम करना, ठीक है, कार्बन उत्सर्जन को कम करना। बिहार का कब तक टारगेट है कि हम लोग कार्बन, कार्बन जीरो स्टेट बन जाएंगे, 2040 तक है, ठीक है, याद रखिएगा। अब याद रखिएगा कि उत्तराखंड के शिक्षा विभाग ने ई गवर्नेंस पोर्टल समर्थ, याद रखिएगा, तो समर्थ पोर्टल जो है किसने लॉन्च किया है, तो उत्तराखंड ने स्टार्ट किया है। इसका उद्देश्य क्या है, तो शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव लाना, शिक्षा को और इम्प्रूव्ड करना, गुणवत्तापूर्ण करना। तो सिंपल पूछा जाएगा कि आपका समर्थ पोर्टल, समर्थ पोर्टल बोलते हैं ना, अगर पढ़ाई लिखाई अच्छा होता है तो पूरा समर्थ हो जाओगे तुम। तो ई गवर्नेंस पोर्टल समर्थ कहाँ स्टार्ट किया गया है, तो आपको याद रखना है ये किया गया आपका उत्तराखंड में किया गया है, आपको अच्छे से याद करके रखना है। उसके बाद है आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब याद रखना कैसा कैसा गांव का मैंने क्या क्या बोला। अब ये एक नया गांव का याद ना आपको, उत्तर प्रदेश का भरतोला गांव आरओ का जल उपलब्ध करवाने वाला भारत का पहला गांव बन गया है, ठीक है। भरतोला गांव एकदम आरओ का वाटर मिलता है तो सब लोग क्या करते हैं, भर भर के लेके आते हैं। तो आरओ का जल पूरी तरीके से पूरे गांव में अवेलेबल हो गया उत्तर प्रदेश का, ये चीज़ आपको याद रखना है। इसी इसीलिए तो भर भर के लोग ले जा रहे हैं, ठीक है। और ये क्या था, मुख्य आपका जो प्रधानमंत्री आवास योजना पे ये टॉप पे था, और हर घर जल में कौन टॉप पे था, गुजरात था, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है डिजिटल इंडिया मिशन के तहत, ठीक है, बुरहानपुर के बारे में मैंने बताया, बुरहानपुर एक जो आपका गांव था, कहाँ आपका मध्य प्रदेश में, इसको वाटर सर्टिफाइड गांव, सर्टिफाइड गांव इसको घोषित किया गया। तो डिजिटल इंडिया मिशन के तहत ई अभियान पोर्टल के माध्यम से मामलों का निपटारा करने में उत्तर प्रदेश शीर्ष स्थान पे है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डिजिटल इंडिया के मिशन से, डिजिटल मतलब by digitally, simple in one word, digital तरीका को यूज़ करके जितने भी समाधान, जितने भी इश्यूज होते हैं गवर्नमेंट को, उसको समाधान करने में ये टॉप पे है। ये चीज़ आपको याद रखना है ई अभियोजन पोर्टल में, ठीक है। तो ई अभियोजन पोर्टल जो गवर्नमेंट का है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का है, उसका सबसे बेटर यूज़ किसने किया है, तो उत्तर प्रदेश ने किया है। बस इतना ही, वाशिंगटन डीसी वाला का नहीं पढ़ना है आपको। नेक्स्ट हम लोग तीन अगस्त अगला नेक्स्ट तीन मंथ का करेंगे, ठीक है। प्लीज़ आप ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, या मैं ऐसे ही मेहनत कर रहा हूँ, पर मुझे पता है ये बेस्ट तरीका है लास्ट समय में करने का। आप खुद पढ़ोगे तो आपको बहुत फ्रस्ट्रेशन होगा, बट फ्रस्ट्रेटेड नहीं होना है, क्योंकि अगर आपको एग्जाम निकालना है, बस इतना चीज़ आपको एक चीज़ बस याद रखना, जब भी पढ़ने का मन नहीं करेगा तो बस इतना एक चीज़ याद रखना कि अगर जब मैं ये निकाल लूँगा तो मुझे क्या-क्या मिलने वाला है, और उसके बाद मेरा लाइफ कैसा होगा, और अगर नहीं निकालूंगा तो फिर कैसा होगा, बाकी आप खुद समझदार हो। जय हिंद।